वेल्कम बैक एवरिवन, वेल्कम टो सिविल सर्विसे स्टड़ी, फोकस करते हैं अपने अगले टेस्ट पर, यह है टेस्ट नमबर 131, इंपोर्टन होंगे प्रश्ण, इस टेस्ट में फोकस करेंगे समसमाई घटनाओं के प्रश्णों पर, और सामान यद्धन के प्रश्ण पर तो बैल आइकन को प्रेस रखना, लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए हैं, आरो हाई कोट अलाबाद की जो टेस्ट सीरी जव, वो स्टार्ट कर दी गई है, उसका लिंक इस टेस्ट के नीचे आपको डिस्क्रिप्सिन में मिल जाएगा, जिन विद् कान सिस्सा बादलो से अच्छादित रहता है, जिसकी वज़े से इस पर उपस्तित भू आकरतियों, मतलब क्रेटर या उच्छबाज भूमी जो है, उसको देखना मुस्किल होता है, ये भू आकरतियां ग्रहों के घुडन को मापने के लिए एक आधार विंदू, जिसको ब पता ना लगभग, और यहां पर एक दिन कितने, पांच हजार आठ सो बत्तिस घंटे का होता है, मतलब दो सो तैतालिस दिन का, तो कौन सा है इसमें ये वोग रहा है, मंगल है, ब्रहस्पति है, शुक्र है, सनी होता है, देखें इसका अंसर हो जाएगा, अपसन नमबर भी शुक्र, तो देखें, 1963 में रडार द्वारा किये गए सरवेक्षणों से ग्यात हुआ की, सुक्र ग्रह की घुणन की दिशा, अन ग्रहों के घुणन की दिशा से विप्रीत है, याद रखना, सारे ग्रह गुमते हैं, पस्चिम से पूरप की और और यह गुमता है, पूरप 243 दिनों के बराबर है, मतलब 5832 घंटे है, कोशन नमबर टू है, ब्रहस्पती की भाती, यह भी एक विसाल गैसीय पिंडए, इन मैंसे किसी एक की बात हो रही है, इसकी कोई उपरी सीमा, इसकी कोई उपरी ठोस सते नहीं है, हाला कि इसका जो कोर है, वो ठोस इस्तिती में है, परंतु इसकी जो बाहरी परत है, वो हाइडरोजन, हीलियम तथा धूल कणों से, उसका मिश्रण है, और यह ग्रह प्रत्वी के समान ही, अपने अक्ष पर जुका गुआ है, जिसकी वज़े से वहां रितू परिवर्दन होता है, तो कौन-कौन से क्लू इसमें मिलना है यहां पर देखिए, यह ग्रह प्रत्वी के समान ही, अपने अक्ष पर जुका हुआ है, जिसकी वज़े से वहां रितू परिवर्दन होता है, देखिए, यह ग्रह हाल ही में नियूज में था, समाचारों की सुर्खियों में, क्योंकि बरत्मान में इसके जो हैं, वो सबसे जादा उपग्रह हो गए हैं, अभी तक सबसे जादा उपग्रह ब्रहस्पती के थे, लेकिन अप सनी के हो गए हैं, तो इसका अंसर हो जागा, अपसन नमबर भी सनी, देखिए, सनी ग्रह प्रत्वी के समान ही अपने अक्ष पर जुका हुआ है, जिसकी वज़े से महां रि सनी के बायू मंडल के किनारों पर उपस्थित, प्लाजमा को प्रभावित करता है, और जो इसके बायू मंडल की बिभिन परतों के वीज घर्शन पैदा करता है, और एक चीज़ आपको याद रखनी है, जो केसनी स्पेस क्राप्ट है, वो सनी के वातावरण की जानकारी के के लिए इसको भेजा गया था, बरतमान में सबस्याद उपग्रह है, वो सनी ग्रह के हो गया है, क्या है नाविक हिंद महसागर में खो जा गया विस्व का सबसे गहरा छेत्र है, या सुनामी से निपटने के लिए पूरवी योजना है, या फिर छेत्र नेविगेशन बाड़ पीडितों को बचाने के लिए कारिकरम भी नहीं है, ये क्या है, छेत्रे नेविगेशन उपग्रह आधारित प्रणाली है भारत की, देखें नाविक नेविगेशन इन इंडियन कॉंस्टलेशन आठ उपग्रहों की छेत्रे नेविगेशन उपग्रह आधारित प्रणाली है यह जो अमेरिका के जी पीएस की तरह कार्य करती है उश्य नमबर फोर है 12 अप्रेल को PSLV C41 के माध्यम से स्री हरी कोटा के सतीज धवन अंत्रिक्ष केंद्र से भारतिय अंत्रिक्ष अनुसंदान संगठन इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनेजिशन इस रो द् दिए नो वहन नविगेशन ओप्ग्रेशन अप्रेल मीजट का सफल परिक्षन किया गया प्रेट के स्री है जे नमबर B तो 12 अप्रेल 2019 को PSLV C-44 के माध्यम से C-41 के माध्यम से स्रीहरी कोटा के सतीज धवन अंतरिक्ष केंद्र से भारते अंतरिक्ष अनुसंदान संगठन इंडियन स्पेस रिसर्ज और इसर्ज और इसर्ज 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 बन मतलब इंडियन रिजनल नेविगेशन सेटेलाइट सिस्टम वन नेविगेशन नोबहन नेविगेशन उपग्रह का सफल प्रक्षेपन किया गया चलिए कोशन नमबर फाइव है नाविक की कार्य पनाली के संदर्ब में यह सब्द नहीं है सथ्टे है नेविगेशन की कार्य पनाली के संदर्ब में सथ्टे है क्या सथ्टे है इनमें से नाविक के उपग्रह दो माइक्रो वेव फ्रिक्वेंसी बेंड पर सिगनल देते हैं जो है L5 और S जो L5 और S के नाम से जाने जाते हैं second है यह है standard positioning service तथा restricted service की सुबिधा परढ़ान करता है पता है इनमें से कौन सा correct है, कौन सा incorrect है, दोनों incorrect है है, दोनों correct है देखें सेकेंड वाला क्या है यह स्टेंडर्ड पोजिस्निंग सर्वेस तथा री इस्ट्रेक्टेड सर्वेस की सुविधा परधान करता है और नाविक के दो उपग्रह जो है वो माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी वेंड पर सिंगनल देते हैं जो है एल फाइव और एस करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेट्मेंट नाविक की कारप्रणाली के संदर में दोनों कथन सत्य हैं देखें नाविक की जो कारप्रणाली है नाविक के दो उपगरे माइक्रोवेव फ्रिक्वेंसी बेंड पर सिकनल देते हैं जो है L5 और S और यह स्टेंडर्ड पोजिटिंग सर्विस री इस्ट्रिक्टिट सर्विस की सुविधा परदान करता है इसकी री इस्ट्रिक्टिट सर्विस सेना तथा महतपूर्ण सरकारी कार परणालियों के लिए सुविधा परदान करने का काम करती है यह मोस्ट इंपोर्टेंट है और पूछा जा सकता है अगला कोश्चन है नाविक से संबंदित है छेत्रे नेविगेशन उपगरे आधारित स्वदेशी परणाली ना हवाई और समुद्री नोवहन में हो सकता है क्या छेत्रिय नेविगेशन उपगरे आधारित स्वदेशी परणाली है नाविक इसका उपयोग आपदा प्रबंधन में भी हो सकता है बाहनों को ट्रेक करने में भी हो सकता है मचली पकड़ने वाली नोकाओं में भी हो सकता है इस थलिये हवाई और समुद्री नो भेहन में भी हो सकता है इसका अनसरो जगा बन टू थरी और फोर देखे ये सारे इसके उपयोग हैं जली से इनको कबर कर लेते हैं नाविक के उपयोग क्या है बर्तमान में इसका प्रियोग परिवहन संसादनों में किया जा रहा है ताकि बाहनों को ट्रेक किया जा सके साथ ही दुर घटना इत्यादी जैसी अपरत्याशित घटनाओं का सीक्रता से पता लगाया जा सके चल सके देखे इसका उपयोग मचली पकड़ने वाली नोकाओं में भी किया जा रहा है इसके अतरिक्त सड़क परिवहन और राजमार्क मंत्राले ने पिछले वर्स आदेश दिया था कि सभी राश्टे पर्मिट वाले बाहनों में ट्रेकिंग उपकरण होने चाहिए इस थली हवाई और नोवहन इस थली हवाई और समुद्री नोवहन आपदा परबंधन मोबाइल फोन के साथ एक एकरण सटीक समय और मैपिंग एंड जियो टैगिंग डेटा कैप्चर एबम ब्यात्रियों के लिए इस थली नोवहन साहिता के रूप में भी इसका पुष्या नमबर सेबन है एंट्रिक्स कॉर्प्रेशन लिमिटेड है क्या ये एंट्रिक्स कॉर्प्रेशन लिमिटेड क्या है एंट्रिक्स कॉर्प्रेशन लिमिटेड क्या है ये चीन सरकार की है यूएसे की सरकार जापान की सरकार या भारत सरकार एंट्रिक्स कॉर्प तो एंट्रिक्स कॉर्प्रेशन लिमिटेड ये भारत सरकार की पूर्ण स्वामित वाली कंपनी है जिसका प्रसास नियंत्रन अंत्रिक्स विभाग भारत सरकार के पास है एंट्रिक्स कॉर्प्रेशन लिमिटेड को सितंबर 1992 में अंत्रिक्स उत्पादो तकनीकी परामर सेवाओं और इसरो द्वारा विक्सित प्रोध्योगिकियों के वाणिजिक दोहन वे परचार परसार के लिए सरकार के स्वामित वाली एक प्राइबेट लिमिटेड कंपनी के रूप में स्थाफित किया गया था इसका एक अन्प्रमुक उद्देश भारत में अंत्रिक्स संबंधित और ध्योगिक छमताओं के विकास को बढ़ावा देना है कोश्चन नमबर एट है भारत में सिविल सेवा का पिता किसे कहा जाता है इंपोर्टन्ट है यह प्रश्चन भारत में सिविल सेवा का पिता पुलिस सेवा का पिता जमेदारी विवस्था का फादर जो कहा जाता है वो लॉड कार्नो वालिस को कहा जाता है तो इसका अंसर ह होजी ने व्यपगत का सिद्दान्त डॉक्ट्रिन ओफ लैप्स का सिद्दान्त दिया था याद रखेगा राज अपनीती पूश्य नमबर नाई ने चिपको अंदोलन से कौन संबंद रखता है इस प्रशन का उत्तर क्या होना चाहिए गोरा देवी चंडे प्रशाद भट सभी देखे अधिकतर जो बहुत सरे स्टुडेंट है उनको सुंदरलाल बहुगुणा का पता है लेकिन जो ये चिपको अंदोलन था ये शुरू किया था चंडे प्रशाद भट और गोरा देवी के द्वारा वाद में इन्होंने कंटीन्यू किया था मतलब महत्रपुन प्रशाद भट और भारत के प्रशिद संदरलाल बहुगुणा ने आगे इसका नित्रत्व किया इस आंधोलन में पेडो को काटने से बचाने के लिए गाउजग्यू के लोग पेड़ से चिपक जाते थे इसी वज़े से इस आंदुलन का नाम चिपको आंदुलन पढ़ाता मार्च में इसको 45 साल हो गए कुशन नमर दस है भारत का सबसे पहला नेशनल पार्क है आसान सा प्रशन है कौन सा है इसमें भारत का सबसे पहला नेशनल पार्क देखे यह है है जिसको बाद में बोला गया कारवेट नेशनल पार्क और आज भी इसका नाम कारवेट नेशनल पार्क है यह उत्तरा खंड के ने निताल जिले में इस्तित है और सबसे पहले प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में इसी नेशनल पार्क से शुरू किया गया था 11 परस्ट नेशनल पैसे कौन सी पूरन बाहणी नदी नहीं है पूर बाहणी मतलब इस दिसामें नहीं बहकर इस दिसामें बहती है या किसी और दिसामें बहती है तो देखें यहाँ पर कावेरी पूर बाहनी नदी है, क्रिश्ना भी पूर बाहनी नदी है, महा नदी भी पूर बाहनी नदी है लेकिन जो लूनी है वो पूर बाहनी नहीं, यह पश्मी बाहनी नदी है, राजस्तान की नदी है लूनी देखें लूनी यह नदी अरावली परवत के निकट नाक पहाड से उत्पन होकर दक्षिन पस्चिम शेत्र में प्रवाईत होते हुए कच्छ के रन में जा मिलती है और यह नदी जेतारण के लोटोती से भी निकलती है तथा राज से भी निकलती है इस नदी का पानी उद्गाम इस्थान से लेकर बालो तरह तक मीठा होता है लेकिन बालो तरह में पहुंचते ही उसके बाद यह खारा हो जाता है कुछ इंपोर्टन तथ इससे जोड़े हुए इसकी लंबाई है 495 किलोमेटर सुरोत है इसका अरावली मुहाना है इसका कच्छ कारण मुहाना गया होता जहां पर यह ब्रीन हो जाती है वागी देश है अपना इंडिया और इस पर एक ब्रीज भी बनाया गया इसका नाम याद रखिए लूनी रिवर ब्रीज लुनी रिवर ब्रिज Question number 12 है इन में से कौन एक संबेधानिक निकाय है देखिए, कबर करा रहा हूँ संबेधानिक निकाय और गयर संबेधानिक निकाय important है, पूछी जाती है last test में कराया था संबेधानिक निकाय बता दिया है कौन-कौन सी होती है तो यहाँ पर देखिए इसमें एक ही केवल संब्धानिक निकाय है वो है नियंत्रक एवम महालेखा परिक्षक भारते संब्धान के आर्टिकल 146 में इसका प्रावधान है और वाकी राज का सूचनायोग नीती आयोग राज मानबदी का रायोग ये क्या है ये गैर संब्धा कि अनुसार जैसे नीती आयोग पहले कभी योजनायोग हुआ करता था एक जन्वरी 2015 को इसका नाम परिवर्तित करके नीती आयोग कर दिया गया संसत के द्वारा राश्ट विकास परिसद और राश्ट मानबधिकार आयोग तो राजिकावी मानबधिकार आयोग होगा Q.39 संथरे को इसकी सथापना 1964 में किंद्र सरकार के तहत सरकारी भ्रहष्ट एचार की पहचानवे सतरक्ता निगरानी करने के लिए की गई केंद्रिय सतरक्ता आयुक्त को भारत के राष्टपती द्वारा निउक्त किया जाता है केंद्रिय सतरक्ता आयुक्त का कारिकाल पांच वर्ज का होता है और इसे एक स्वायत निकाय का दरजा प्राप्त है दूसरा भी आसत्य है राष्टरपती द्वारा निक्तिक की जाती है कि कारिकाल पांच वर्स की थोण रखी pra घॉशन नमबर 14 हाल ही में किंद और राज में बिधान सभाज चुनाब संपने ईम्पोर्टन है सबी को उसको नहीं पता है तो इसका उत्तर है हरियाना और महाराष्ट में अक्टूबर में हुए कोश्य नमबर फिप्टीन है इन में से कौन से सब्द अर्थ सास्त्र से संबंद रखते हैं राहू और राघव, तेजडिया और मंदरिया रेवड़ी और नेवड़ी, गोदड़ी और बोदरिया देखे अर्थ सास्त्र में जो संबंद है, जिनका संबंद है वो है तेजडिया और मंदरिया इनको सटोरिया बोला जाता है क्या बोला जाता है सटोरिया कुश्य नमबर 16 है इनमें से कौन जैब निमनकी करण नहीं है जैब निमनकी करण या जैब निमनी करण या इसको बोला जाता है वायोर डिग्रेडेबल वायोर डिग्रेडेबल क्या होता है जो सीक्ष्म जीवों के द्वारा कार्वनिक पदार्थों में बदल दिये जाते है तो खीरे के छिलके इसमें बायो डिग्रेडेबल है मतलब जैब निमनी करण है पेड़ से तूटी पत्तियां भी जैब निमनी करण है बाग द्वारा मारा गया हिरन है अगर बाग ने हिरन मार दिया है आधा खाला आधा ऐसी छोड़ दिया तो उसको जो सूक्ष जी भी होते हैं वह सड़ा गला देते हैं कार्विनिक पतार्टों में तोड़ देते हैं यह जो टूथ प्रस हैं यहां पर यह बायो डिग्रेबल नहीं है क्योंकि प्लास्टिक का बनाए प्लास्टिक बायो डिग्रेडबल थो लिए कौश्चन नमबर 17 है खराई उट के संदर में कौन सकता है इसमें बताइए देखे नौस प्लूशन थोड़ा आ सकता है पीछे से इग्णोर करिये गा उसको खराई उट इंपोर्टेंट है कौन सा गलत है यह कच्छ के रंड की दलदली भूमें पाया जाता है यह जंगली होता इसलिए पालतू नहीं बनाया जा सकता यह उट की परजाती का अकेला तैरने वाला उट है बरतमान में इसकी संख्या कम हो रही है इसलिए आयू सी एन की संकट ग्रस्त सूची में सूची बद्द है यह पताइए कौन सा करेक्ट है इसमें कौन सा इंकरेक्ट है खराई कैमल वैसे तो इंकरेक्ट ही ढूड़ना है आपको देखें जो खराई कैमल है जो खराई ऊट है यह कच्छ के रण की दलदली भूम में पाये जाता है करेक्ट है यह उट की परजाती का अकेला तैरने वाला उट है और देखें इसकी जो संख्या है वह साड़े छे जार के लगवाग पहुंच गई है इसने आयू सी एन ने इ 14 stars 1000 से कम यह जंगली होता है लेकिन यह पाल्तु बनाया जा सकता है लहांकर लोग इसको बनाते हैं गलत है पाल तु बना कर पाल जा रहा है इसंस्या नंबर 18 नेमे के से कौन सही जो मेहले नहीं है इलफा कोशीकाउन से निकला ग्लू के गॉंच आ इंसलिन हर्मोंस और देखे अलफा कोशिकाउं से निकला ग्लूकेगान हार्मोन्स बीटा कोशिकाउं से निकला इंसुलिन हार्मोन्स गामा कोशिकाउं से निकला सोमेटोस्टेटिन हार्मोन्स और टेस्टिस कोशिकाउं से निकला एस्टोजन हार्मोन्स ये करेक्ट है ये करेक्ट है ये करे हिमाले इक वलित परवत है आरावली के सामने भी वलित परवत लिख दिया तो करेक्ट है करेक्ट है यह इनकरेक्ट है क्योंकि एक अवसिष्ट परवत है अरावली सबसे पुराना question number 20 है बर्तमान में मतस उत्पादन में पर्थम इस्थान पर कौन सा देश है कौन सा देश है पर्थम इस्थान पर ये प्रेश्ण पूछा ही जाना है इस वार जहां तक है देखें पर्थम इस्थान पर मचली उत्पादन में है चीन और दुत्य स्थान पर है अपना भारत और तृत्य स्थान पर है इंडो कानेशिया और चोथे स्थान पर है पेरू ये चारों को बढ़ते विक्रम्बे याद रखिए इंपोर्टन्ट है तो चलिए यहीं समप्त करते हैं इस टेस्ट को इंपोर्टन्ट थे ये सारे के सारे प्रेशन सबसे ज़्यादा इंपोर्टन्ट होती है इसकी एक्स्प्लिनेशन तो सब्सक्राइब जरूर करना सिविल सर्फ से स्टडी चैनल को जिन विद्यारतियों ने आब दिन किया है इ लावाद हाई कोट की परिक्षा है तू उनकी जो टेस्ट सिरीज है वो भी स्टार्ट करती गई है लिंक इस टेस्ट के नीचे डिस्क्रिप्शन में है अपनी इच्छा के अनुसार विजिट करिए धन्यवाद